एक पार एक साधक ने महरसी रमन से प्रस्न पूछा कि महरसी मन का स्वरूप क्या है तब महरसी उत्तर में कहते हैं जिसे तुम मन कहते हो वह मन नहीं है वह आत्मा में निवास करने वाली एक आश्चर्य जिनक सकती है इसी से सभी विचार उदित होते हैं और विचारों के अत्रिक्त मन जैसी कोई चीज है ही नहीं इसलिए विचार मन का स्वरूप है विचारों के अत्रिक्त जगत का कोई अलग अस्तित्व नहीं है जब वैक्ती गहन निद्रा में होता है तब कोई विचार नहीं होता तब कोई जगत भी नहीं होता है चाहे जाकृत हो या स्वपन हो